spotting का मतलब है वजाइना से बहुत कम खून निकलना, यानी कि बहुत कम बूंद बूंद की तरह ब्लीडिंग होना। Periods के अलावा दूसरे दिनों में अगर आपको spotting होती है तो ये कोई आम बात नहीं है, ये ज़रूर किसी गंभीर समस्या की तरफ इशारा ज़रूर कर सकती है। Periods के दिनों के अलावा दूसरे दिनों में अगर आपको भी spotting होती है, यानी वजाइना से हल्की हल्की ब्लीडिंग होती रहती है, तो आज की ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। तो हेलो एवरीवन, मैं हूं Jaya Malik और आज की वीडियो में हम बात करेंगे छः गंभीर कारणों के बारे में, यानी कि कुछ ऐसे सीरियस Reasons के बारे में जिनकी वजह से आपको Periods के अलावा दूसरे दिनों में हल्की फुल्की spotting यानी वजाइना से हल्का फुल्का ब्लीडिंग होता रहता है। मैं आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, अच्छे से समझिएगा, एक एक पॉइंट को बखूबी सुनिएगा और अगर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, पास में एक बेल आइकन है उसको भी ज़रूर हिट कर देना ताकि ज़रूरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल जाए। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम हैंडल है Jaya Malik 81, जहाँ पर आप मुझे वीडियो से रिलेटेड अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अगर आप कमेंट सेक्शन में पूछने में कंफर्टेबल फील नहीं करते हैं तो आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं, लेकिन हाँ, आपको पहले मुझे फॉलो करना होगा, तभी मैं आपको आपकी क्वेरीज के जवाब ज़रूर दूंगी। एंड इससे पहले भी दोस्तों मैं अपने चैनल पर ढेर सारे home remedies, D I Y, women health and hygiene से रिलेटेड वीडियोस शेयर कर चुकी हूँ। इन सभी की प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या आई बटन में मिल जाएगा। इन केस आप चेक करना चाहते हैं तो चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहला कारण है pregnancy. अगर आपको periods की डेट से पहले हल्की हल्की spotting होती है तो हो सकता है कि ये pregnancy की तरफ इशारा कर रहा है, यानी कि आप प्रेग्नेंट हैं। इसके पीछे का कारण ये है कि जब आप प्रेग्नेंट होती हैं तो आपके एग और स्पर्म मिलकर एक जाइगोट बनाते हैं और ये जाइगोट आपके यूट्रस में जाकर जुड़ता है, जिसके कारण ब्लीडिंग होती है। तो हो सकता है कि अगर आपको periods की डेट से पहले हल्की फुल्की spotting है और आपको डाउट है कि आपने लास्ट मंथ अपने पार्टनर के साथ रिलेशन रखा है, तो हो सकता है कि आपको pregnancy है। कंफर्म करने के लिए आप मार्केट में अवेलेबल ढेर सारी जो pregnancy किट्स आती हैं उनको घर पे ही यूज़ करके pregnancy को कंफर्म कर सकती हैं। अब सवाल ये उठता है कि क्या हर महिला pregnancy के टाइम ऐसा एक्सपीरियंस करती है, हल्की फुल्की spotting period से पहले एक्सपीरियंस करती है?
तो मैं कहूँगी कि नहीं, ज़रूरी नहीं है कि हर महिला का यही सेम एक्सपीरियंस हो, क्योंकि हर महिला का शरीर अलग होता है, बॉडी टाइप अलग होता है, तो हर महिला का एक्सपीरियंस भी अपने बॉडी के टाइप अलग-अलग ही रहता है। तो ऐसा नहीं है कि spotting हो रही है तो ज़रूरी है कि आप प्रेग्नेंट ही हैं, इसलिए घबराइए नहीं। कंफर्म करने के लिए पीरियड मिस अगर हो जाते हैं तो उसके 10 दिन के बाद आप pregnancy का टेस्ट कर सकती हैं और कंफर्म कर सकती हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं या नहीं। और अगर आपको पीरियड्स हो ही जाते हैं तो फिर डरने की बात ही नहीं है कि pregnancy है या नहीं। तो इसके अलावा फिर आगे जो वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ वो रीज़न ज़रूर हो सकते हैं, तो आगे अब वीडियो को आप ध्यान से ज़रूर देखिएगा। नंबर दो रीज़न है S T I. S T I का मतलब है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन। हो सकता है आपको सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन हो गया है। एक स्टडी के अकॉर्डिंग क्लैमीडिया एंड गोनोरिया हो जाने के कारण आपको आपकी वजाइना से किसी भी वक्त खून निकल सकता है, यानी कि ब्लीडिंग हो सकती है। क्लैमीडिया एंड गोनोरिया दो ऐसे सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन हैं जो किसी भी प्रकार के सेक्सुअली रिलेशन यानी कि इंटरकोर्स या फिर ओरल सेक्स से फैल सकते हैं और इस इन्फेक्शन का इलाज एंटीबायोटिक दवाइयों से किया जाता है। इनमें ब्लीडिंग होने के साथ साथ इंटरकोर्स करते वक्त दर्द, पेशाब में जलन और बुखार जैसी समस्याएं हो सकती हैं। अगर आपको पीरियड्स के दिनों के अलावा बाकी दिनों में spotting हो रही है, हल्की फुल्की ब्लीडिंग हो रही है, साथ ही में जो मैंने अभी आपको समस्याएं बताई वो भी हो रही हैं, तो हो सकता है कि आपको सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन हो गया है। तो इसके लिए आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए और अपनी एंटीबायोटिक्स दवाइयों का कोर्स करना चाहिए। तीसरा रीज़न हो सकता है पीआईडी। पीआईडी का मतलब है पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिसीज़। ये फीमेल रिप्रोडक्शन ऑर्गन्स का एक इन्फेक्शन होता है। पीआईडी में पेल्विक एरिया में स्वेलिंग होती है, दर्द हो जाती है, इन्फेक्शन जो है वो रिप्रोडक्शन सिस्टम तक पहुंच जाता है और अगर इसका सही समय पर इलाज नहीं किया गया तो इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो अगर आपको पीरियड्स के दिनों के अलावा दूसरे दिनों में हल्की फुल्की spotting होती रहती है तो संभावना है कि आपको पीआईडी हो गया हो, तो तुरंत आपको अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए और इसका इलाज समय पर ज़रूर करना चाहिए। नंबर चार है अंडर वेट होना। जिस तरीके से एज के अकॉर्डिंग ज़्यादा वज़न होना खतरनाक होता है, उसी तरीके से एज के अकॉर्डिंग कम वज़न होना भी उतना ही खतरनाक हो सकता है। अंडर वेट हो जाने की वजह से हार्मोन्स डिसबैलेंस हो जाते हैं, आपका ओव्यूलेशन इरेगुलर हो जाता है और जिसके कारण पीरियड मिस हो जाते हैं, लेकिन बीच-बीच में आपको spotting होती रहती है। तो आप अपनी हेल्थ की तरफ ध्यान दीजिए, देखिए, चेक कीजिए कि कहीं आप अपनी एज के अकॉर्डिंग अंडर वेट तो नहीं है। अंडर वेट है तो अपने खाने पीने का ध्यान रखिए, रेगुलर एक्सरसाइज कीजिए, हो सकता है तो डॉक्टर से भी कंसल्ट कीजिए, क्योंकि अंडर वेट हो जाने के कारण ना केवल spotting की प्रॉब्लम होगी, आपके बाल झड़ना, आपको एक्ने हो जाना, सर दर्द की शिकायत रहना और फिर वजाइना से सफ़ेद रंग का डिस्चार्ज मतलब ज़्यादा मात्रा में डिस्चार्ज, ये वाली शिकायत भी आपको अंडर वेट हो जाने के कारण हो सकती है। नंबर पाँच है अमेनोरिया। अमेनोरिया एक ऐसी मेडिकल स्थिति होती है जिसके अंदर आपके पीरियड्स ज़्यादा महीनों तक मिस हो जाते हैं, लगातार चार से पाँच महीने तक मिस हो जाते हैं। अमेनोरिया हो जाने का क्या रीज़न है? हो सकता है आप ज़रूरत से ज़्यादा कसरत कर जाती हैं, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज कर जाती हैं, जिसके कारण आपका ओव्यूलेशन रुक जाता है और ओव्यूलेशन रुक जाता है यानी कि पीरियड्स फिर मिस हो जाते हैं। और बीच-बीच में हो सकता है कि कभी-कभार आपको spotting हो, तो आप अपने आप को एनालाइज कीजिए कि क्या आपने ये गलती करी है और अपने डॉक्टर से परामर्श कीजिए, अपना टेस्ट करवाइए और अपनी दवाइयों और अपनी सेहत का खुद ध्यान रखिए। नंबर छः है थायराइड, जिसके बारे में आपने ज़रूर सुना होगा। वुमेन हेल्थ डेटा के अकॉर्डिंग हर आठ में से एक महिला थायराइड की शिकार ज़रूर हो जाती है।
थायराइड का सबसे मेन रिजल्ट है इर्रेगुलर पीरियड्स हो जाना।
जाना, लेकिन कभी-कभार spotting भी होती है। तो अगर आपको spotting होती है और आपको जो मैंने पिछले पांच कारण बताए उनमें से कोई कारण आपके साथ मैच नहीं करता, तो हो सकता है आपको थायराइड हो। आपको थायराइड का फिर चेकअप कराना चाहिए, डॉक्टर के पास जाना चाहिए। हो सकता है थायराइड हार्मोन आपके अंदर कम होता जा रहा है, हो सकता है कि थायराइड हार्मोन आपके अंदर बढ़ता जा रहा है, ज़रूरत से ज़्यादा हो रहा है, तो दोनों ही केसेस में आपको spotting की प्रॉब्लम हो सकती है। साथ ही आपको बहुत ज़्यादा वेट लॉस भी हो सकता है और वेट गेन भी हो सकता है। अंत में आपसे मैं यही कहना चाहूँगी कि बेवक्त spotting अगर एक दिन से ज़्यादा हो जाए तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह कीजिए। अगर आपको पीरियड्स हर महीने टाइम पर हो जाते हैं लेकिन फिर भी आपको पीरियड्स के दूसरे दिनों में spotting हो जाती है तो भी ये चिंता का विषय है, आपको अपने डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए। अपने इंटीमेट हाइजीन का ज़रूर ख्याल रखना चाहिए और बिल्कुल भी लापरवाही ना करें। डॉक्टर से सलाह लेना ही इसका बिल्कुल सही उपाय है। आशा करती हूँ दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपने पूरी वीडियो अच्छे से समझी है। फिर भी कोई डाउट है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बेझिझक पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे डीएम करके पूछ सकते हैं। अभी तक वीडियो में बने हुए हो, लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर देखिए जाइएगा। पहली बार आए थे तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.